वस्तुओं का क्रय मूल्य, दो वस्तुओं का क्रय मूल्य दिया है। प्रश्न नंबर इक्कीस कहता क्या है, जरा देखिएगा ध्यान से। कहता है कि दो वस्तुओं का क्रय मूल्य, दो वस्तुओं का क्रय मूल्य तो मान लेते हैं। कहता है कि फर्स्ट और सेकंड का, यानी दोनों वस्तुओं का जो क्रय मूल्य है आपका दिया है बीस पचास, ठीक है। और कहता है कि यदि विक्रय मूल्य समान हो तो उनके, उनमें से एक को पच्चीस प्रतिशत लाभ पर तथा दूसरे को बीस प्रतिशत की हानि पर बेचा गया तो दोनों का क्रय मूल्य अलग अलग क्या होगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। कहता है क्या, जरा देखिएगा। कहता है कि दो वस्तुओं का क्रय मूल्य आपका दिया है बीस पचास, यानी कि दो हज़ार जो है कि पचास रुपये दिया है दोनों वस्तुओं का क्रय मूल्य। तो पहले तो मानेंगे कि मान लेते हैं कि माना पहली वस्तु का क्रय मूल्य, यानी क्रय मूल्य जो है पहली वस्तु का सीपी जो हो जाएगा आपका कितना है यक्स। यदि हम लोग कहते हैं कि पहले का यदि यक्स है तो दूसरे वस्तु का यदि सीपी फाइंड करेंगे तो हम लोग का कितना हो जाएगा, पूरे आपका है बीस पचास में से हम लोग यक्स घटा देंगे तो पता चलेगा कि कितना दूसरे का है, समझे हैं ना। अब कहता क्या है, कह रहा है कि पहले वस्तु का, ठीक है, पहले वस्तु का कितना बीस प्रतिशत, पहले वस्तु का कितना कह रहा है बीस प्रतिशत क्या लिया जा रहा है जरा देखिएगा। कहता है कि उनमें से बीस प्रतिशत की लाभ पर तथा दूसरे को बीस प्रतिशत की हानि, पच्चीस प्रतिशत की लाभ पर तथा बीस प्रतिशत की हानि पर बेचा जाता है। तो आपका जो विक्रय मूल्य है पहले वस्तु का विक्रय मूल्य, यानी पहले वस्तु का हम लोग एसपी निकालेंगे। अब पहले वस्तु पर कितने का जो है परसेंटेज लाभ हो रहा है देखिएगा, पहले का यक्स है अगुणे, कहता है क्या कि पहले का 20 प्रतिशत लाभ, यदि 100 पर 20 प्रतिशत यदि लाभ लिया जाता है तो आपका 100 कितना हो जाएगा, 20 प्रतिशत नहीं 25 प्रतिशत लाभ लिया जाए तो 100 जो है कि 25 हो जाएगा, अब बाटा में कितना हो जाएगा 100, ठीक है। अब ये हो जाएगा आपका पच्चीस पाँच एक सौ पच्चीस पच्चीस चौको कितना सौ, यानी कि हो जाएगा पाँच एक्स बटा में कितना चार। यानी कि यदि वह वस्तु, यदि वस्तु का क्रय मूल्य यदि एक्स रुपया हो और बीस पच्चीस प्रतिशत के यदि लाभ पर बेचते हैं तो उसका क्रय मूल्य कितना हो जाएगा पाँच एक्स बटा में कितना चार, ठीक है। लेकिन दूसरी बात क्या कह रहा है देखिएगा, कहता है कि दूसरी बार यानी दूसरे का यदि एसपी है, यानी कि जो है सेलिंग जो प्राइस है, विक्रय मूल्य जो है, यदि 20 प्रतिशत की हानि पर यदि बेचा जाता है तो इसका हो जाएगा कितना दो, यानी कि बीस पचास है माइनस यक्स है। आप 20 प्रतिशत की हानि पर का मतलब यह होता है कि 100 पर यदि 20 प्रतिशत हानि होती है तो आपका कितना हो जाएगा 80 होगा कि नहीं होगा। आप बाटा में कितना हो जाएगा सौ, है जीरो से जीरो कट गया और दो चौके आठ हुआ दो पाँचे दस, ठीक है। अब जरा मल्टीप्लाई कर सकते हैं इसमें, तो हम लोग का हो जाएगा यह हो जाएगा माइनस चार यक्स, थोड़ा नीचे लिख लेते हैं, हो जाएगा माइनस चार यक्स, और यह हो जाएगा चार शून्य शून्य चार पच्चीस बीस, और यह हो जाएगा कितना, चार दूनी के आठ। समझे हैं, चार से दोनों में मल्टीप्लाई होगा ना, तो यह हो जाएगा चार यक्स माइनस में और इसको जीरो हो जाएगा, और चार पच्चीस बीस हो जाएगा, और यह हो जाएगा चार दूनी कितना आठ। अब बाटा में कितना है पाँच। लेकिन कहता क्या है कि दोनों का जो क्रय मूल्य है समान है, दोनों का क्रय मूल्य क्या है समान है, तो दोनों का क्रय मूल्य समान है तो हो जाएगा पाँच एक्स बटा में चार और इक्वल टू हो जाएगा आठ सौ जो है कि सॉरी आठ सौ आठ हज़ार दो सौ माइनस चार एक्स बटा में कितना पाँच, तिर्यक मल्टीप्लाई कर दे सकते हैं तो यह हो जाएगा पच्चीस एक्स। ठीक है, इसके बाद हम लोग का हो जाएगा कितना देखिएगा जीरो जीरो चार दूनी के आठ और आठ चौको कितना बत्तीस, समझे हैं ना। यह हो जाएगा माइनस चार चौको सोलह हो जाएगा, सोलह को इधर करेंगे तो पच्चीस और सोलह कितना हो जाएगा दोस्तों इकतालीस होगा ना। अब इकतालीस एक्स बराबर हो जाएगा बत्तीस हजार आठ सौ, यानी कि एक्स बराबर हो जाएगा, यदि हम लोग इसको कटाते हैं यानी कि इकतालीस से हम लोग डिवाइड करते हैं तो कितना हो जाता है जरा देखिएगा, यह हो जाएगा आठ चौको बत्तीस हो जाएगा, यानी कि टोटल आपका कितना हो जाएगा आठ सौ, कितना हो जाएगा आठ सौ, यानी कि यक्स बराबर कितना हुआ आठ सौ। पहले का जो है सीपी यानी कि आपका क्रय मूल्य है आठ सौ रुपया हुआ, लेकिन पूछता है कि दूसरे का भी क्रय मूल्य कितना है, तो पहला इतना था ना, तो अब यहाँ से दो यानी कि दो हज़ार पचास में से घटा देंगे आठ सौ, तो दोस्तों कितना बचा पाँच बचा। अब यह हो जाएगा पाँच, सॉरी यह जीरो हो जाएगा ना, जीरो हुआ, अब पाँच हुआ, दस में से आठ घटेगा तो दो हुआ और यह एक हुआ, यानी कि आपका हो जाएगा बारह सौ कितना पचास, यानी कि दूसरे का आपका बारह सौ पचास हो जाएगा आंसर, आप पहले का कितना हो जाएगा आठ सौ, समझे हैं। तो ये आपका आंसर रहा, जो कि आपका ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, सी आपका ऑप्शन नंबर करेक्ट है, आठ सौ और कितना बारह सौ पचास। उम्मीद होगी कि आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, प्रश्न नंबर जो है कि बाईस। प्रश्न नंबर जो बाईस कह रहा है, कहता है कि यदि छब्बीस वस्तुओं का क्रय मूल्य पच्चीस वस्तुओं का विक्रय मूल्य के बराबर है। अब समझिएगा, कह रहा कह रहा है कि 26 वस्तुओं का जो क्रय मूल्य है, तो क्रय मूल्य यानी कि मान लीजिए सीपी बराबर यदि जो है, यदि एसपी के बराबर है, यदि जो सीपी है यानी क्रय मूल्य जो है यदि विक्रय मूल्य के वस्तुओं के यदि बराबर है, तो उस समय आपका यदि परसेंटेज लाभ या हानि निकालनी होती है तो मान लेते हैं कि सी पी एक्स है और एस पी आपका वाई है, इन दोनों वस्तुओं जो है यानी कि जो क्रय मूल्य है वह विक्रय मूल्य के यदि बराबर है, यानी कि एक्स वस्तुओं का क्रय मूल्य वाई वस्तुओं के विक्रय मूल्य के यदि बराबर होता है तो उस समय यदि परसेंटेज लाभ या हानि निकालनी होती है तो आपका होता है एक्स माइनस वाई गुणे सौ होता है, आप बाटा में आपका क्या हो जाता है वाई। तो उसी तरह से आपका कहता क्या है कि पच्चीस वस्तु छब्बीस वस्तुओं का क्रय मूल्य, तो यह सी पी छब्बीस है और एस पी कितना है पच्चीस है, तो कहता है कि इसका प्रतिशत लाभ या हानि क्या होगा। तो प्रतिशत लाभ या हानि निकालने के लिए आपका कुछ नहीं करना है, छब्बीस माइनस पच्चीस कर देना है और गुणे सौ कर देना है, और बाटा में आपका y यानी कितना है पच्चीस, तो छब्बीस में से एक घटेगा तो छब्बीस में से पच्चीस घटेगा तो एक होगा, और एक से सौ में गुणा सौ और पच्चीस से सौ में भाग देंगे तो कितना चार परसेंटेज, यानी कि कितने परसेंटेज का लाभ हो रहा है, चार परसेंटेज का क्या हो रहा है लाभ हो रहा है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर आपका कौन सा करेक्ट है, आपका ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अब प्रश्न नंबर जो है कि तेईस पे। प्रश्न नंबर तेईस आपको कहा क्या रहा है, देखिए प्रश्न नंबर तेईस है, कोई व्यापार दस रुपए में दस कलम खरीदता है और किसी कारणवश दस में यानी कि दस रुपए में ग्यारह की दर से बेचता है, तो कह रहा है कि प्रतिशत लाभ या हानि निकालिए। तो प्रतिशत लाभ या हानि निकालने के लिए करना क्या है, कुछ नहीं करना है। पहले देखिएगा दिया है दो दो बार एक ही मान दिया है, तो ग्यारह में दस और इसके बाद दस में क्या ग्यारह, तो इसके बाद हम लोग करेंगे क्या, पहले का स्क्वायर यानी कि ग्यारह का स्क्वायर करेंगे और माइनस करेंगे दस का स्क्वायर और इसके बाद करेंगे गुणे सौ करना है। बस वही आपको करना है जिस तरह से प्रश्न नंबर बाईस को हल किए हैं, और सिर्फ आपका दो बार दिया तो स्क्वायर कर बटा में। अब देखिए जो बड़ा है उसी का हम लोग स्क्वायर करते हैं, तो यहाँ पर हो जाएगा ग्यारह का क्या स्क्वायर। अब इसके बाद इसका ये वर्ग करते हैं तो आपका हो जाएगा ग्यारह ग्यारह हम कितना हो जाएगा एक सौ इक्कीस और माइनस कितना हो जाएगा सौ और गुणे आपका कितना हो जाएगा सौ, और बटा में एक सौ कितना इक्कीस। अब इसके बाद हम लोग घटाएंगे तो एक सौ इक्कीस में से सौ घटाइए तो इक्कीस गुणे कितना हो जाएगा सौ हो जाएगा, और बाटा में कितना हो जाएगा एक सौ इक्कीस। इसके बाद हम लोग मल्टीप्लाई यदि करते हैं तो यह हो जाएगा कितना इक्कीस सौ और बाटा में कितना हो जाएगा एक सौ इक्कीस। और इसका हम लोग यदि प्रतिशत लाभ पूछा है ना तो परसेंटेज तो लगे लगेगा ही, और हम लोग भाग देते हैं तो आपका कितना हो जाएगा देखिए एक सौ इक्कीस से देना है तो यह हो जाएगा एक बार हो जाएगा एक सौ इक्कीस, यह नौ हो गया, दस में से यह आठ हो गया और ये कट गया, यानी कि बारह सते चौरासी होगा, बारह सते चौरासी, यानी कि यह जीरो उतर जाएगा तो सात एकम सात हुआ, सात दूनी के चौदह को चार हाथ से लेक और सात एकम सात, सात और एक कितना आठ, यह हो जाएगा कितना, घटा देंगे तो दो हो जाएगा, दस में से सात घटेगा तीन और यह हो जाएगा आठ, आठ में से चार घटेगा चार, यानी कि आपका हो गया सत्रह सही तिरालीस बटा में कितना, एक सौ इक्कीस परसेंटेज का क्या होगा, लाभ आपका होगा। सत्रह सही तिरा, सत्रह सही तिरालीस बटा में एक सौ कितना, इक्कीस परसेंटेज का क्या होता है, लाभ हो रहा है। तो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है, यानी कि सत्रह सही तिरालीस बटा में कितना, एक सौ इक्कीस। ठीक है, चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर जो है कि चौबीस, चौबीस क्या कह रहा है वो देखिए। कहता है प्रश्न नंबर चौबीस कि एक कलम विक्रेता ने पाँच रुपए के छः की दर से कलम खरीद कर, यानी कि छः रुपये, छः पेनों का जो दाम है पाँच रुपया है, छः पेनों का दाम कितना है, पाँच रुपया यदि है तो कहता है कि वो यदि उसे वह बेचता है, चार पेन यदि तीन रुपये में वह बेचता है तो कहता है कि उसका प्रतिशत लाभ या हानि क्या होगी। तो सबसे पहले आपको फाइंड करना है कि वह लाभ कमा रहा है या हानि कमा रही है। ठीक है, यानी कि लाभ कितने का है या लाभ उसको लाभ हो रहा है या हानि हो रहा है। तो सबसे पहले हम लोग को फाइंड करना है कि एक एक पेन का जो है कि दाम कितने का है, तो उसके बाद हम लोग निकालेंगे। चलिए, कहता है कि छः पेन, कितने पेन, छः पेनों का दाम यदि आपका कौ रुपया है, पाँच रुपया, समझिएगा छः पेन जो है खरीदता है कितने से, पाँच की दर से। तो यदि एक पेन हम लोग निकालते हैं कितने का, एक पेन का निकालेंगे तो पाँच बाटा में कितना होगा दोस्तों, छः होगा कि नहीं होगा। अब पाँच बाटा में छः का मतलब आपका zero point eight, zero point eight कुछ करके होगा ना। अब देखिए ये तो आपका पहला रहा, यानी कि इतना रुपया हुआ एक पेन का। लेकिन कहता है कि चार, यदि चार पेन के दर से, यानी कि चार पेन जो है आपका बेचता है कितने रुपए में, तीन रुपए में। चार पेन जो है बेचता है यदि तीन रुपए में, तो एक पेन कितने रुपए में बेचेगा वो निकालेंगे तो तीन बटा में कितना होगा, चार। तो यह होगा आपका जीरो पॉइंट सेवन, क्या होगा, जीरो पॉइंट सेवन कुछ करके होगा, और वह होगा जीरो पॉइंट एट कुछ करके होगा। तो आपका जीरो पॉइंट आठ बड़ा है या जीरो पॉइंट सात बड़ा है, जीरो पॉइंट आठ बड़ा है ना। तो यानी कि यह तो जब मान यह अधिक है, यानी एक रुपये का दाम, यानी कि एक रुपये का नहीं, एक पेन का दाम पाँच बटा में छः है और एक पेन का दाम जो है कि तीन बटा में यहाँ पर चार है, यानी कि पहले पेन का दाम जो है कि अधिक है, जीरो पॉइंट यहाँ मान लेते हैं कि कुछ zero point eight three three करके होगा और यह जीरो पॉइंट सेवन कुछ करके होगा। तो ये देखिए आठ बड़ा है या सात बड़ा है, समझिएगा। शुरू में एक पेन का दाम जो है खरीदा, यानी एक पेन वह खरीदा है जीरो पॉइंट आठ रुपए में, ठीक है, लेकिन यह बेचता है क्या जीरो पॉइंट सेवन पैसे में, वो क्या करता है बेचता है, यानी कि अस्सी पैसे में खरीदा है और बेचता है कितने में, सत्तर पैसे में वो क्या करता है बेचता है। तो ये बताइए लाभ हो रहा है या हानि हो रही है, हानि हो रही है ना। तो ये तो हम लोग को समझ में आ गया कि हानि हो रही है, इससे हम लोग देख लिए ना कि हानि हो रहा है। अब देखिए तो प्रतिशत हानि कितना होगा वो देखिए, आपको निकालना है क्या, प्रतिशत हानि, क्योंकि हानि हो रही थी ना, तो प्रतिशत हानि बराबर होता है क्या, अब एक पेन का दाम पहले कितना था छः और माइनस कितना है तीन बटा में चार, तो देखना है यानी कि आपको हानि चाहिए, कौ रुपये की हानि हो रही है तो इसमें से इसको घटा देंगे और गुणे कितना होगा सौ होगा, और बटा में एक पेन का दाम स्टार्टिंग में कितने रुपए में खरीदा था वो पाँच बटा में छः रुपये में। समझ में आया है। अब इसके बाद सोल्यूशन यदि करते हैं तो छः चार का एलसीएम कितना हो जाएगा चौबीस होगा कि नहीं होगा, ठीक है। और ये भिन्न पलट जाएगी तो ये मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई में हो जाएगा छः बटा में कितना हो जाएगा पाँच और गुणे कितना सौ, ठीक है। अब छः चौको को चौबीस चार होगा, चार पचे कितना हो जाएगा बीस होगा, और माइनस हो जाएगा चार छः के चौबीस छः होगा, और छः तेरी कितना अठारह। अब इसको हम लोग घटाएंगे तो आपका हो जाएगा दो बटा में कितना हो जाएगा चौबीस होगा कि नहीं होगा, और यह गुणे छः बटा में पाँच और गुणे कितना हो जाएगा सौ होगा। तो कटाइएगा छः चौको चौबीस हुआ और दो दूनी के कितना हुआ चार हुआ, और यह हो जाएगा कितना बीस हो जाएगा, ठीक है। और यह हो जाएगा दो पाँच दो दहा में कितना बीस, जो कि ऑप्शन नंबर आपका डी करेक्ट है। कितना परसेंटेज दोस्तों दस परसेंटेज की उसको क्या हो रही है हानि हो रही है। उम्मीद होगी कि आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा। इस टाइप का कोई भी क्वेश्चन हो तो आप इस तरह से हल करेंगे। तो चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर पच्चीस कहता क्या है, जरा वो देखिएगा। प्रश्न नंबर जो है कि पच्चीस, प्रश्न नंबर पच्चीस जो है कहता क्या है जरा देखिएगा। कहता है कि इस सौदागर ने, एक सौदागर ने कुछ गेंद तीन रुपए में चार के भाव से, यानी कि चार जो गेंदे हैं तीन रुपए के भाव से यदि खरीदता है, के भाव से खरीद कर चार रुपए के पाँच के भाव से बेची, इस प्रकार उसे सोलह रुपए का लाभ हुआ। तो बताइए सौदागर ने कितने गेंदें खरीदी और कितने प्रतिशत का लाभ हुआ। ठीक है, चलिए आते हैं। तो मान लेते हैं कि माना सौदागर ने जो है कि बीस गेंदें खरीदी, माना मान लेंगे कि माना सौदागर द्वारा कुल गेंदों की संख्या कितनी है खरीदी गई बीस। यदि हम लोग चार और पाँच का एलसीएम निकालते हैं तो कितना होता है आपका बीस होता है ना, तो चार और पाँच का एलसीएम निकाला गया है, वही आपका फाइंड हुआ है क्या बीस। तो अब देखिएगा, कहता है कि छः चार के भाव से तीन, यानी कि चार जो है गेंदे जो है कि तीन रुपए के भाव से खरीदता है। चार गेंद यदि कितने रुपए के भाव से, तीन रुपए के भाव से खरीदता है, तो एक गेंद कितने का हो जाएगा तीन बटा में चार रुपए का एक गेंद। इसलिए कुल गेंदों की संख्या कितनी है बीस, तो बीस गेंद हो जाएगा आपका, हो जाएगा बीस गुणे तीन बटा में कितना चार, तो चार पाँचे बीस और पाँच एक कितना पंद्रह।
यानी कि बीस यदि गेंद यदि वह खरीदता है तो आपका कितने का भाव से खरीदता है, पंद्रह रुपए का। लेकिन आगे कहता है क्या, यदि पाँच गेंद चार रुपए के भाव से, अगला प्रोसेस है पाँच गेंद जो है यदि चार रुपए के भाव से खरीदता है तो उसी तरह से यदि हम लोग बीस गेंद निकालते हैं तो चार बटा में पाँच गुणे कितना हो जाएगा, बीस। तो यह हो जाएगा पाँच चौको बीस, चार चौको कितना, सोलह रुपए के भाव से। कितने रुपए के, सोलह रुपए के भाव से, ठीक है। तो अब देखिएगा जो बीस गेंद है वह पंद्रह रुपए के भाव से खरीदा था, ठीक है, और यहाँ पर जो बीस गेंद है यहाँ पर आकर के कितने के, सोलह रुपए के भाव से क्या किया है, बेच दिया है। तो आपका लाभ कितने का होगा, एक रुपए का लाभ हुआ ना। तो वही कहता है कि इसका जो है कितने प्रतिशत का लाभ हो रहा है, ये आपका क्रय मूल्य है लेकिन बेचा है इतने में, तो एक रुपए का लाभ हो रहा है ना। तो लाभ हम लोग देखते हैं, यानी यदि हम लोग प्रतिशत लाभ निकालेंगे तो कितना होगा, देखिए आपका लाभ होता है तो लाभ कितने रुपए का हो रहा है, एक रुपए का, गुणे कितना, सौ। अब बटा में क्रय मूल्य खरीदा था कितने में, पंद्रह रुपए में, ठीक है। तो आपका कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा सौ बटा में कितना, पंद्रह हो जाएगा। आप भाग देंगे तो कितना हो जाएगा, पंद्रह छः का नब्बे होता है, छः सही दस बटा में कितना हो जाएगा, पंद्रह परसेंटेज, यानी कि छः सही दस बटा में कितना, पंद्रह परसेंटेज आपका हुआ क्या, लाभ। लेकिन हम लोग इसको और कटा सकते हैं, तीन पचे जो है कि पाँच तेई पंद्रह हो जाएगा, और पाँच दूनी के क्या, दस, यानी कि छः सही दो बटा में कितना, तीन परसेंटेज का क्या हुआ, लाभ हुआ। लेकिन कहता है कि जब एक रुपए का लाभ होता है, कितने रुपए का, एक रुपए का लाभ होता है तो उसमें बीस जो है कि गेंद खरीदता है, एक रुपए के लाभ पर जो है कि बीस गेंद खरीदता है। तो इसी तरह से कहता है कि यदि सोलह रुपए का लाभ हो तो सोलह रुपए के लाभ पर कितना हो जाएगा, एक रुपए के लाभ पर बीस गेंद खरीदता है, तो सोलह रुपए के लाभ पर यदि हम लोग निकालते हैं तो बीस गुणे कितना हो जाएगा, सोलह, और सोलह दुना कितना, बत्तीस, यानी कि तीन सौ कितना, बीस। यदि उसे जो है कि सोलह रुपए का यदि लाभ होता है तो वह खरीदेगा तीन सौ बीस गेंद। तो जो कि ऑप्शन नंबर आपका कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है, यानी कि तीन सौ बीस गेंद खरीदेगा और कितने परसेंटेज का लाभ हुआ था, छः सही एक दो बटा में कितना, तीन परसेंटेज का क्या हुआ, लाभ हुआ। तो उम्मीद होगी आपको समझ में आ गया है। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर जो है कि छब्बीस में आपका कहा क्या रहा है। देखिए देखिए प्रश्न नंबर छब्बीस है क्या, कहता है कि एक फल विक्रेता ने एक रुपए में पाँच संतरे यदि खरीदता है, इस पर यदि पच्चीस जो है परसेंटेज कमाने के लिए, पच्चीस परसेंटेज का लाभ कमाने के लिए उसे एक रुपए के कितने संतरे की दर से बेचना होगा। देखिएगा यदि कहता है कि यदि जो विक्रेता है यदि पांच संतरे को यदि एक रुपए में, जो विक्रेता है पांच संतरे को यदि एक रुपए में खरीदता है, यहाँ पर हम लोग लिख लेंगे पांच संतरे ठीक है, यदि वह पांच संतरे यदि एक रुपये में खरीदता है, पांच संतरे कितने रुपए में, एक संत, एक रुपए में, तो कहता है कि यदि उस पर पाँच पच्चीस परसेंटेज का क्या लाभ कमाने के लिए, तो पच्चीस परसेंटेज का लाभ, तो पहले हम लोग ये यदि ये देखेंगे कि पांच संतरे जो है, यदि पांच संतरे का यदि वह हम लोग निकालते हैं क्या एस पी, यानी कि पांच संतरे को वह कितने रुपए में वह बेचता है, तो तब हम लोग को पता चलेगा ना कि पांच संतरे जो है कि कितने रुपए में वह बेचेगा। तो अब देखिए पहले हम लोग निकालेंगे एस पी, यानी कि हम लोग कहते हैं क्या सेलिंग प्राइस ना, विक्रय मूल्य कहते हैं। तो आपका होता है क्या सीपी, यानी कि क्रय मूल्य, आखिर में वह खरीदता कितने में है, तो खरीदा है एक रुपए में पांच संतरे को ना, गुणे सौ प्लस आ कितने परसेंटेज का प्रॉफिट कमाने के लिए कह रहा है, पच्चीस परसेंटेज का आपका प्रॉफिट कह रहा है, कितने परसेंटेज का, पच्चीस परसेंटेज का, ठीक ना। तो यह हो जाएगा कितना पच्चीस, आपका देख रहे हैं ना ये एस पी वाला है, यही फार्मूला हम लोग लागू कर रहे हैं। यहाँ से हो जाएगा बाटा में क्या सौ, अब यह हो जाएगा दोस्तों कितना एक सौ पच्चीस, अब बाटा में कितना हो जाएगा सौ, तो हम लोग भाग दे देंगे तो पच्चीस पाँच कितना हो जाएगा एक सौ पच्चीस, और यह हो जाएगा पच्चीस चौको सौ, और डिवाइड कर देंगे तो यह हो जाएगा एक दशमलव दो पाँच, यानी कि एक रुपया जो है कि पच्चीस पैसा में, सुनिएगा, कहता है कि एक रुपया पच्चीस पैसा इतने रुपए में, यानी कि एक रुपया पच्चीस पैसा में वह बेचता है कितने संतरे, पांच संतरे बेचता है। एक रुपया पच्चीस पैसे में वह कितना संतरा बेचता है, यदि वह पांच संतरा बेचता है तो एक संत एक रुपये में वह कितना बेचेगा। देखिए एक दशमलव दो पाँच रुपये में यदि वह पाँच संतरे बेचता है तो हम लोग यदि निकालते हैं कि एक रुपये में कितना बेचेगा, तब तो हो जाएगा पाँच बटा में कितना हो जाएगा एक दशमलव दो पाँच, और गुणे कितना कर सकते हैं एक, ठीक है। अब यहाँ से हो जाएगा आपका कितना, यह हो जाएगा पाँच कम पाँच, और ये हो जाएगा जीरो दशमलव पाँच दूनी के दस हो जाएगा, और पाँच पचे कितना पच्चीस, ठीक है। अब यहाँ पर हो जाएगा एक बटा में जीरो दशमलव दो पाँच होगा कि नहीं होगा। हम लोग जानते हैं कि जब पॉइंट हटाना होता है तो दो अंक पर है तो एक पर दो जीरो बढ़ा करके ऊपर नीचे गुणा कर देते हैं, तो यह हो जाएगा सौ बटा में कितना पच्चीस होगा। अब पच्चीस चौको सौ, यानी कि एक रुपया में वह कितना संतरा बेचेगा, चार संतरे बेचेगा, ठीक है ना। यानी कि वह एक रुपये की बात करता है, कहता है कि वह एक रुपये में कितने संतरे की दर से बेचेगा, यानी कि एक रुपये में जो है चार संतरे बेचेगा, और जो खरीदार है वह चार संतरे कितने रुपए में खरीदेगा, एक रुपये में। तो आपका ये हो गया आंसर, यानी कि वह एक रुपये की दर से वह बेचता है तो एक रुपये में जो है कि चार संतरे वह बेचेगा। कब, जब वह एक दशमलव दो पाँच रुपये में, यानी कि एक दस, यानी कि एक रुपया पच्चीस पैसा में यदि वह पाँच संतरे यदि बेचता है तो हम लोग एक संतरे का निकालेंगे तो आपका एक रुपये में यदि निकालेंगे तो आपका हो जाएगा कितना, चार संतरे, समझे है ना। अब चलते हैं आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर जो है कि सत्ताईस कहता क्या है जरा वो देखिए।
कहता है एक विक्रेता अपना माल क्रय मूल्य पर बेचने का दावा करता है, क्रय मूल्य पर बेचने का वह दावा कर रहा है। जैसे मान लीजिए हम सौ रुपये की वस्तु को खरीदते हैं तो हम कहते हैं कि जितने के हम वस्तु खरीदे हैं उतने में हम लोग बेचेंगे, लेकिन ये कहता क्या है जरा आगे देखिए, किंतु एक किलोग्राम बाटा के स्थान पर नब्बे ग्राम के झूठे बाटे का प्रयोग करता है। अब एक किलो का न रख करके जो है नब्बे नहीं नौ सौ ग्राम का जो है कि बाटा उस पर जो है कि रख देता है, तो उसका प्रतिशत लाभ कितना होगा। यदि हम लोग सौ रुपये की वस्तु को खरीदते हैं, यदि जो है कि हम लोग एक किलो की जगह पर यदि हम लोग नौ सौ ग्राम का बटखरा रख देते हैं तो हम लोग को लाभ ही ना होगा। तो आगे देखते हैं प्रश्न पे आते हैं। प्रश्न पे कहता है कि एक विक्रेता अपना माल क्रय मूल्य पर बेचने का दावा करता है, किंतु एक किलोग्राम, तो मान लेते हैं कि माना एक किलोग्राम, एक किलोग्राम में आपका कितना होता है, एक हज़ार ग्राम होता है ना, ठीक है। एक हज़ार ग्राम जो है माल का क्रय मूल्य, यानी कि आपका सीपी जो है मान लेते हैं कितना है, सौ रुपया, यानी कि एक हज़ार जब ग्राम जो है कि वह माल खरीदता है तो वह कितने रुपए में खरीदता है, मान लेते हैं सौ रुपये में खरीदता है। लेकिन कहता है कि सौ रुपये में जितने में हम खरीदे हैं उतने में हम लोग बेचने का दावा करते हैं, लेकिन सौ यानी कि एक हज़ार, यानी कि मान लेते हैं कि एक, एक हज़ार ग्राम जब खरीदता है तो सौ रुपये में खरीदता है, लेकिन वह एक हज़ार ग्राम की जगह पर अब कितना रखता है, नौ सौ ग्राम रखता है, तो तब तो उसे लाभ ही ना होगा। तो अब देखिए यदि वह रखता है कितना, नौ सौ ग्राम माल का यदि सीपी निकालते हैं, यानी कि 900 ग्राम कितने में खरीदा होगा तब वो कितना पड़ेगा उसको खरीदार, यानी कि 900 ग्राम माल जब खरीदता है तो उसका सीपी प्राइस हो जाएगा कितना, सौ बटा में कितना होगा, एक हज़ार होगा। एक हज़ार क्यों कर रहे हैं, क्योंकि पहले एक का निकालेंगे तो सौ बटा में एक हज़ार, अब गुणे कितना है, नब्बे है ना, नौ सौ, इससे ये क्या हुआ कट गया, इससे ये क्या हुआ कट गया। इसका मतलब कि उसको खरीदारी कितने की पड़ेगी, ये नब्बे होगा ना, यानी कि वह खरीदा हुआ कितने रुपए में, नब्बे रुपए में खरीदेगा और बेचेगा कितने में, सौ रुपए में, तब तो लाभ कितने का हुआ देखिएगा, तब तो हम लोग उसका लाभ जो हो जाएगा सौ रुपए में, इसका मतलब कि बेच दिया और खरीदा था कितने रुपए में, नब्बे रुपए में, तब तो कितने का हो गया, दस रुपए का क्या होता है, लाभ होता है। क्योंकि जब वह बटखरा नब्बे नौ सौ ग्राम का रखता है तो नौ सौ ग्राम को हम लोग निकालते हैं तो पता चलेगा कि वह कितने रुपए में खरीदेगा, नब्बे रुपए में खरीदेगा और बेचेगा कितने में, सौ रुपए में वह बेचता है, तो हम लोग कितने रुपए का लाभ हुआ उसको, दस रुपए का लाभ हुआ ना। अब कहता है कि प्रतिशत लाभ निकालिए, क्या कहता है, प्रतिशत लाभ निकालिए। तो चलिए प्रतिशत लाभ हम लोग निकालेंगे तो प्रतिशत लाभ बराबर होता है क्या, प्रतिशत लाभ यदि निकालते हैं तो प्रतिशत लाभ बराबर आपका होता है क्या, आपका लाभ होता है तो लाभ गुणे दस है और गुणे आपका सौ होता है, अब बाटा में आपका होता है क्या, क्रय मूल्य यानी खरीदा था कितने में, नब्बे रुपए में ना, इससे ये क्या हुआ, कट गया, तो आपका कितना हुआ, यहाँ से यह हो जाएगा दस दहा में सौ हुआ, अब बाटा में कितना नौ। यदि हम लोग डिवाइड करते हैं तो क्या मिलता है, देखिए सौ में यदि डिवाइड करते हैं नौ से, नौ दहा में नब्बे, नौ दहा में नब्बे, यानी कि एक बार पहले ले चलिए ना, इसके बाद यह हो जाएगा क्या, नौ हो जाएगा, यह एक हो जाएगा, और यह कितना हो जाएगा, फिर नौ एकम नौ, यानी कि ग्यारह सही एक बटा में नौ प्रतिशत का उससे क्या होता है, लाभ होता है। तो हम लोग का ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है, ग्यारह सही एक बटा में कितना नौ परसेंटेज का क्या होता है, लाभ होता है। तो ये आपका रहा क्या आंसर, जो कि ऑप्शन नंबर एक कौन सा करेक्ट है, ए आपका ऑप्शन नंबर करेक्ट है। क्लियर हो गया है, उम्मीद होगी। तो देखिएगा कहता है कि एक किलोग्राम का जो माल है सीपी प्राइस आपका स्टार्टिंग में ले रहा है जो है कि सौ रुपया, ठीक है, सौ रुपये में यदि मान लेते हैं वह खरीदता है, लेकिन वह एक हज़ार ग्राम की जगह पर यदि नब्बे ग्राम रखता है तब तो उसका खरीदारी मूल्य कितना हो जाएगा, नब्बे रुपया हो जाएगा ना। तब तो नब्बे रुपये में है, लेकिन वह बेच दिया है कितने में, सौ रुपये में जब बेचा है तो दस रुपये का प्रॉफिट उसे हो रहा है। यदि परसेंटेज लाभ निकालेंगे तो हम लोग का परसेंटेज लाभ आपका होता है, यानी कि लाभ होता है, लाभ गुणे सौ बटा में क्या क्रय मूल्य जो खरीदा होगा तो नब्बे रुपये में वो खरीदा है, अब बेच दिया है कितने में, सौ रुपये। क्लियर है। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर जो है कि अट्ठाईस आपसे कहा क्या रहा है, देखिए तो प्रश्न नंबर अट्ठाईस है क्या, देखिएगा कहता है कि एक साइकिल पंद्रह परसेंटेज लाभ पर बेची गई, यदि साइकिल दस प्रतिशत कम मूल्य पर खरीदी होती और पैंतीस सौ रुपये कम में बेची जाती तो लाभ बीस प्रतिशत होता, तो साइकिल का क्रय मूल्य क्या है। तो साइकिल का आपको क्रय मूल्य निकालना है कि जब वह पैंतीस रुपये में बेचता है, पैंतीस रुपये कम पैंतीस सौ रुपये कम में बेचता है तब उसका जो है कि सीपी यानी कि जो है कि क्रय मूल्य क्या होगा, यानी कि जो है उसका सीपी क्या होगा। चलिए तो क्रय मूल्य निकालना है तो देखिएगा, मान लेते हैं कि माना, मान लेते हैं कि साइकिल कितने रुपए में खरीदी गई, सौ रुपए में। अब कहता है कि इस सौ रुपए पर कितने परसेंटेज के लाभ पर साइकिल जो है पच्चीस, पंद्रह परसेंटेज लाभ पर बेची गई, तो सौ यानी कि पंद्रह प्रतिशत लाभ पर यदि बेचता है तब उसका कितना हो जाएगा सौ पर पंद्रह परसेंटेज ना, तो सौ आप प्लस कितना हो जाएगा पंद्रह इजिकल टू कितना हो जाएगा एक सौ पंद्रह। ठीक है, यानी कि वह बेचता है तो उसका एसपी हो जाएगा, यानी कि जो है विक्रय मूल्य जो होगा पंद्रह परसेंटेज यदि लाभ पर वह बेचता है तो उसका अब विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा एक सौ पंद्रह। देखिएगा खरीदा था सौ रुपये में, लेकिन जब पंद्रह परसेंटेज का लाभ हो रहा है तो बेचता है कितना एक सौ पंद्रह रुपये में। ठीक है, इसके बाद कहता है कि दस परसेंटेज यदि कम मूल्य पर खरीदी खरी, खरीदी होती, कहता है कि दस परसेंटेज क्या कम, तो जब दस परसेंटेज कम पर खरीदता है तो उसका जो है कि सीपी कितना होगा, यानी कि जब दस परसेंटेज कम पर वह खरीदता है तब उसका सीपी कितना रहा होगा, देखिए सौ और माइनस कितना दस, दस परसेंटेज कम पर खरीदता है तो अब इसका मतलब कितने रुपए खरीदा होगा नब्बे रुपए का। अब देखिएगा खरीदा है नब्बे रुपए में, लेकिन बेचा है कितने में अब एक सौ पंद्रह रुपए में। यदि वह यानी कि पंद्रह परसेंटेज लाभ पर वह बेचता है तो एक सौ पंद्रह रुपए में बेचेगा, और दस परसेंटेज लाभ पर यदि वह खरीदा होगा तो कितने रुपए में खरीदा होगा नब्बे रुपए में। ठीक है, अब आगे का क्या आता है, कहता है कि यदि लाभ जो है कि बीस परसेंटेज होता है तो लाभ बीस परसेंटेज होता है तो उसका देखते हैं कि जब लाभ बीस परसेंटेज हो रहा है तो आखिर में वह जो है कि सेलिंग यानी कि बेचा है कितने में, वो जरा देखिए बीस परसेंटेज लाभ पर, यानी कि हम लोग एसपी देखते हैं कि आखिर में विक्रय मूल्य कितना है, बीस परसेंटेज तो लाभ हो रहा है लेकिन आखिर में वो बेचा है अब कितना, तो अब देखिएगा होता है आपका क्या, क्रय मूल्य होता है तो नब्बे हो गया, गुणे होता है आपका सौ और प्लस लाभ होता है कितना है बीस, अब बाटा में कितना होता है सौ। फार्मूले के अनुसार हम लोग चले हैं तो यह हो जाएगा नब्बे गुणे यह हो जाएगा एक सौ कितना बीस, अब बाटा में कितना सौ, तो इससे ये कट गया, इससे ये यानी कि बारह आठ की बारह नवा एक सौ आठ, यानी कि आठ नहीं नौ दूनी अठारह को आठ हासिल एक और नौ एकम नौ क्या दस, एक सौ आठ रुपये में। यानी कि यदि वह नब्बे रुपये में वह खरीदता है, अब उसके बाद यदि वह जो है कि बीस परसेंटेज लाभ पर यदि बेच देता है तब हम लोग का हो जाएगा क्या, यानी कि उसका जो विक्रय मूल्य होगा, विक्रय मूल्य कितना होगा दोस्तों आपका, वह विक्रय मूल्य यानी कि बेचा है कितने रुपए में, एक सौ आठ रुपए में क्या किया है बेचा है। लेकिन अब देखते हैं इन दोनों के बीच अंतर कितने का है, इन दोनों के बीच जो है अंतर कितने का, यानी कि कितने कम पर अब वो बेचता है, तो आपका हो जाएगा अब देखिएगा, यानी कि वह जो है कि सात रुपए कम में वह क्या किया है, बेचा है। कितने रुपए कम में, सात रुपए में कम में वह क्या किया है, बेच दिया है। कब, जब उसका जो है कि बीस प्रतिशत लाभ का होता है। एक बार आठ सौ रुपये एक सौ आठ का बेचा है ना, लेकिन पहली बार जो है यदि पंद्रह परसेंट लाभ पर वह बेचा था तो पंद्रह एक सौ पंद्रह हुआ। अब इसके बाद जो है कि बीस परसेंट लाभ पर बेचा था तो एक सौ कितना हुआ, आठ। कब, जब खरीदा था वह नब्बे रुपये में तब। अब आगे देखते हैं, चूंकि जब वह, ठीक है, जब उसका एसपी जो है सात रुपया कम था, ठीक है, जब उसका विक्रय मूल्य सात रुपया कम है तब वह वस्तु को कितने रुपए में खरीदा था, सौ रुपए में। जब सात रुपया कम हो रहा है तो वह सौ रुपये में खरीदा था। जब एक रुपया कम होगा तब वह कितने में खरीदेगा, सौ बटा में कितना, सात। और इसलिए कहता है कि यदि वह पैंतीस रुपये में, पैंतीस रुपये जो है यदि कम में, यानी कि वह पैंतीस रुपये, यानी कि जब सात रुपये कम में वह बेचता है तो सौ रुपये में खरीदा था, और जब एक रुपये कम में यदि बेचता है तो सौ बटा में कितना हो जाएगा, सात। और यदि पैंतीस रुपये में कम में खरीद बेचता है तब वह खरीदा होगा कितना, सौ, और गुणे कितना हो जाएगा, पैंतीस, और बटा में कितना, सात, और सात पचे कितना, पैंतीस, यानी कितने रुपए में दोस्तों, पाँच सौ रुपये में क्या किया होगा, वह खरीदा होगा, तब वह जो है कि पैंतीस रुपये कम में क्या करेगा, बेचेगा। क्लियर है। चलिए देखते हैं ऑप्शन नंबर जो है कि आपका सी करेक्ट है। ऑप्शन नंबर क्या, सी, यानी कि पाँच सौ रुपये कम जो है कि वह पाँच सौ रुपये में क्या किया होगा, यदि यदि वह पाँच सौ रुपये में खरीदता तब जाकर के पैंतीस रुपये कम में क्या करता, बेचता। ठीक है, ये रहा आपका क्या आंसर, जो ऑप्शन नंबर क्या है, सी है। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर उनतीस में आपको पूछा क्या है। प्रश्न नंबर उनतीस देखिए कहता है कि 20 किलोग्राम चीनी पंद्रह रुपए की दर से, अब देखिएगा चीनी जो है 20 किलोग्राम खरीदता है कितने रुपए की दर से, पंद्रह रुपए की दर से, तो पंद्रह दूनी के कितना हो जाएगा, तीस, यानी कि तीन सौ रुपया टोटल आपका हो गया। कितने रुपए में खरीदा, बीस किलो जो चीनी है तीन सौ रुपये में यदि खरीदता है, पंद्रह रुपए की दर से वो खरीदता है तो यानी कि एक किलोग्राम, एक किलोग्राम चीनी का मूल्य यदि पंद्रह रुपया है तो कहता है कि बीस किलोग्राम चीनी का मूल्य आपका तीन सौ रुपया हो गया। इसके बाद कहता है क्या, जरा देखिएगा, कहता है कि अगली बार, यह फर्स्ट बार कह रहा है, दूसरी बार कह रहा है कि दूसरी बार यदि वह चीनी खरीदता है तो वह चीनी खरीदता है, यदि पंद्रह किलो चीनी खरीदता है किस रुपए, कितने रुपए के दाम से, बारह रुपए के दाम से, तो यह हो जाएगा कितना हो जाएगा, बारह पच्चीस साठ को शून्य हासिल छः हुआ, बारह एकम बारह हुआ, बारह छः कितना हुआ? अठारह, एक सौ अस्सी रुपये। कितने रुपए में खरीदा? एक सौ अस्सी रुपये। पहली बार बीस किलो खरीदता है, कितने रुपए की दाम से? पंद्रह रुपए की दाम से खरीदता है बीस किलो, तो तीन सौ रुपये दाम हुआ टोटल। आपका यदि वह जो है कि पंद्रह पंद्रह किलो यदि खरीदता है बारह रुपए के दाम से, तो आपका टोटल कितना हो गया? अठारह सौ रुपया। ठीक है, इसके बाद कहता क्या है, कहता है कि यदि चीनी को चौदह रुपये प्रति किलोग्राम की दर से बेचता है, अब देखिएगा पहले बारह था ना, आ एक पंद्रह हो गया, तो अब कितना हो जाएगा? देखिए पाँच, यानी टोटल कितना केजी हो जाएगा? पैंतीस केजी जब खरीदा है, देखिए पैंतीस केजी जब खरीदा है तो टोटल दाम आपका कितना दिया है? जीरो हो गया, आठ हो गया, और कितना? चार। यानी कुल जो है यदि पैंतीस किलो वह खरीदता है तो चार सौ अस्सी रुपया देता है। पैंतीस किलो खरीदता है तो उसका सीपी यानी कि क्रय मूल्य कितना था, सीपी यह बन गया कितना का? चार सौ अस्सी रुपया सीपी हुआ। कितने का? पैंतीस केजी का। लेकिन वह कहता है कि यदि पैंतीस के यानी कि चीनी को चौदह रुपये प्रति किलोग्राम, अब जो पैंतीस किलो जो चीनी है यदि वह चौदह रुपये प्रति, चौदह रुपये क्या, चौदह रुपये प्रति केजी के भाव से बेचता है तो अब उसका टोटल जो है क्रय मूल्य क्या होगा, यानी कि एसपी अब हो जाएगा, यानी कि उसका क्रय मूल्य कितना हो जाएगा, एसपी यानी कि विक्रय मूल्य है ना एसपी। यानी कि देखिए जब 35 किलो चीनी को, यहाँ पर पहले समझिए, जब 35 किलो जो चीनी है वह खरीदा था चार सौ अस्सी रुपये में, 35 किलो चीनी कितने में, चार सौ अस्सी रुपये में खरीदा है। अब वह कह रहा है कि यदि वही 35 किलो चीनी को यदि हम चौदह रुपये प्रति किलोग्राम के भाव से वह बेचता है तो उसका जो है कि विक्रय मूल्य कितना होगा, तो पैंतीस गुणे हो जाएगा कितना, चौदह हो जाएगा। तो चौदह पच्चीस सत्तर को शून्य हासिल सात हुआ, और चौदह तिया बयालीस, बयालीस सात कितना हो जाएगा, बयालीस सात उनचास, यानी कि चार सौ कितना हो जाएगा, नब्बे रुपया। चार सौ कितना हुआ, नब्बे रुपया होना। तो अब उसको लाभ कितने का हुआ जरा समझिए। अब देखिएगा चार सौ अस्सी रुपये में खरीदा पैंतीस, पैंतीस किलो जो है चीनी खरीदा था चार सौ अस्सी रुपये में, लेकिन पैंतीस किलो जो चीनी है बेच दिया अब कितने में, चार सौ नब्बे रुपया में। तो लाभ कितने का हुआ जरा देखिएगा, चार सौ नब्बे आ माइनस कितना, चार सौ अस्सी, आपका कितने रुपए का लाभ हुआ, दस रुपए का वह लाभ कमाता है। और दस रुपए के लाभ को कह रहा है कि कितना परसेंटेज का लाभ हुआ, हानि हुई, तो आपसे परसेंटेज पूछा है, तो लाभ या हानि यानी प्रतिशत लाभ हो जाएगा। जब कमा रहा है अधिक में यानी कि फायदा में बेच रहा है तो प्रतिशत लाभ, तब तो आपका कितना हो जाएगा, प्रतिशत यदि लाभ निकालते हैं तो आपका क्या होता है, लाभ होता है आ गुणे आपका कितना होता है, सौ होता है, अब बाटा में आपका कितना होता है, क्रय मूल्य होता है, खरीदा था कितने में, चार सौ कितने में, जो है कि अस्सी रुपए में वो क्या किया था, खरीदा था। तो इससे ये क्या हुआ, कट गया ना। अब जरा कटाइएगा, दो पाँच दस, दो दूनी के चार, दो चौके कितना आठ, फिर दो पाँच दस, दो एकम दो और दो दूनी के कितना चार, नहीं दो एकम दो और दो दूनी के चार और दो पच्चे कितना हुआ दस, ठीक है। अब यह हुआ पाँच पच्चे कितना हो गया, पच्चीस बटा में कितना बारह, अब बारह दूनी के चौबीस, यानी कि ये दो सही एक बटा में कितना बारह परसेंटेज के लाभ से वो क्या करता है, बेचता है। तो ये रहा दो सही एक बटा में बारह परसेंटेज, जो कि आपका ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, ये आपका ऑप्शन नंबर करेक्ट है। समझे है ना। इस टाइप का यदि कोई भी क्वेश्चन हो तो हम इस तरह सॉल्व करेंगे। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर जो है तीस कहा क्या रहा है। प्रश्न नंबर तीस कहता है, तो प्रश्न नंबर तीस वही प्रोसेस सेम है जिस तरह से हम लोग अभी जो है कि प्रश्न नंबर उनतीस को किए हैं। चलिए तो थोड़ा पढ़कर हम देखते हैं। एक दुकानदार ने 80 किलोग्राम चाय जो है कि 80 रुपए प्रति किलोग्राम, यानी कि 80 किलोग्राम पहली स्थिति में जो है कि जब 80 केजी जो है कि चाय यदि खरीदता है, ठीक है, 80 केजी जो चाय है पहली स्थिति में जो चाय है 80 केजी जब खरीदता है तो 80 केजी चाय जो है कितने रुपए प्रति दर के, 80 रुपए के, 80 रुपए प्रति किलोग्राम के दर से खरीदता है, तब तो यह कितना रुपए का खरीद लिया, अब यह हो जाएगा आठ ही आठ चौंसठ हो जाएगा, यानी कि छः सौ छः हजार चार सौ, छः हजार कितना हुआ चार सौ। यानी कि जब अस्सी रुपये यानी कि अस्सी किलो जब वह चाय खरीदता है अस्सी रुपये जो है प्रति किलोग्राम की दर से, तो इसका इतना रुपया हुआ ना। अब देखिए, लेकिन दूसरी बार कहता है क्या, दूसरी बार जब कितना खरीदता है, जब दूसरी बार चाय खरीदता है एक सौ जो है कि बीस किलोग्राम, एक सौ बीस किलोग्राम खरीदता है तो उसका रेट कितना लगाया जाता है, सौ रुपया रेट लगाया जाता है। हाई रुपया है, देखिए ये क्या है, रुपया है। अब इसका मल्टीप्लाई कर देंगे तो यह हो जाएगा कितना, तीन गो इस पे क्या हो जाएगा, जीरो बढ़ जाएगा, यानी कितना हुआ बारह हजार रुपया। अब देखिएगा तब तो अब कुल आपका चाय कितना हुआ और कुल पैसा यानी कितना हुआ, कितना चाय खरीदा और कितना जो है कि उसका जो है क्रय मूल्य था, कितने रुपए में खरीदा, कितना चाय। अब देखिए यह जीरो हो जाएगा, आठ दो दस को शून्य हो जाएगा और दो एक क्या दो सौ, यानी कि जब दो सौ के जी खरीदता है चाय तो उसका जो सीपी था यानी कि क्रय मूल्य था, क्रय मूल्य कितना हुआ जीरो जीरो, ये चार हो जाएगा, छः दो आठ हो जाएगा और ये क्या एक, यानी कि एक हज़ार चौरासी सौ रुपया, यानी कि ऐसे कह सकते हैं कि अठारह हज़ार चार सौ रुपया इसका क्या हुआ, सीपी। अठारह हज़ार कितना हुआ, चार सौ रुपया सीपी हुआ। अब देखिए इतने में वह खरीदता है ना, लेकिन यह भी आपसे पूछा है कि यदि वह उसको प्रॉफिट यदि हम लोग करते हैं, प्रॉफिट कितने का यह वह लेता है, यदि प्रॉफिट जो है कमाता है पच्चीस परसेंटेज का, यदि पच्चीस परसेंटेज का उसको प्रॉफिट कमाना चाहिए, कितने परसेंटेज का, पच्चीस परसेंटेज का यदि प्रॉफिट उसको कमाना चाहिए, तो आखिर में जो है कि वह कितने रुपए में बेचेगा कि उसको जो है कि प्रॉफिट जो है पच्चीस परसेंटेज का होगा, यानी कि कितने रुपए प्रति किलोग्राम को वह बेचेगा। ठीक है, तो चलिए पहले देखते हैं कि 200 किलोग्राम को आखिर में कितने, यानी 25 परसेंटेज का यदि लाभ कमाता है तो 200 ग्राम, 200 किलोग्राम पे कितने रुपए में वह बेचता है, 200 किलोग्राम को कितने रुपए में क्या करता है, बेचता है। तो 200 केजी चाय का, चाय है ना, हाँ चाय का जो है कि हम लोग निकालेंगे एसपी, 200 किलोग्राम चाय का क्या निकालेंगे हम लोग, यदि एसपी निकालते हैं, यदि हम लोग विक्रय मूल्य निकालते हैं कितने रुपए में वह बेचा है, तो हम लोग का देखिए एसपी के लिए आपका क्रय मूल्य कितने रुपए में वह खरीदा है, अठारह हजार चार सौ रुपये में। ठीक है, कोष्टक में 100 प्लस हो जाता है परसेंटेज, कितने प्रतिशत का लाभ कमा रहा है, देखिए लाभ कमा रहा है पच्चीस परसेंटेज का, सौ में जुटेगा, यदि घट, यदि आपका हानि होती तो सौ में क्या होता, घटता, अब बाटा में कितना हो जाता है आपका सौ, हाई दूगो से दूगो क्या होगा, कट जाएगा ना, तो आई हो जाएगा कितना, एक सौ चौरासी आ हो जाएगा गुणे कितना, एक सौ पच्चीस। अब इनका मल्टीप्लाई हम लोग कर देंगे। अब देखिएगा मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना होगा, तेईस हजार होगा। इसका जो है कि मल्टीप्लाई करके देख सकते हैं। इसका मतलब अब देखिएगा, यदि वह 200 किलोग्राम जो है कि चाय खरीदा था तब तो वह बेचा, बेचा है कितने में, तेईस हजार रुपए में। 200 किलोग्राम चाय को जो है कि तेईस हजार। अब देखिए यहाँ पर शुरू में आइए, जब 200 किलोग्राम चाय खरीदा था तो कितने रुपए में खरीदा था, अठारह सौ जो है अठारह हजार चार सौ रुपये में 200 किलोग्राम चाय खरीदा था। लेकिन वह बेचा 200 किलोग्राम चाय को अब बेचा कितने में, तेईस हजार में वह क्या किया, बेच दिया। ठीक है, 200 किलोग्राम का जो है कि यह विक्रय मूल्य है कितना है, तेईस हजार। तो यदि हम लोग एक किलोग्राम का निकालते हैं तो तेईस हजार, यानी कि एक केजी जो है चाय का यदि निकालते हैं तो तेईस हजार में डिवाइड करेंगे कितने से, 200 से, तो पता चलेगा कि जो है कि एक किलोग्राम चाय का जो है कि दाम कितना है। इससे ये कट गया, इससे ये क्या हुआ, कट गया, और इससे हम लोग इसको डिवाइड करेंगे तो दो एकम दो, दो एकम दो हुआ और दो पाँच कितना, दस, यानी कि एक सौ पंद्रह रुपया जो है कि प्रति किलोग्राम।
यानी कि एक सौ पंद्रह रुपया कितने में बेचेगा? प्रति किलोग्राम, यानी कि एक सौ पंद्रह रुपया प्रति किलोग्राम में वो क्या करेगा? बेचेगा। कब? जब उसे पच्चीस परसेंटेज का लाभ होता है तब, यानी कि उसे बेचना होगा, यानी कि एक सौ पंद्रह रुपया प्रति किलोग्राम की दर से उसे क्या करना पड़ेगा? बेचना पड़ेगा। अब ये आपका ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है? ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट है, एक सौ पंद्रह रुपया प्रति किलोग्राम। ठीक है, उम्मीद होगी कि आपको समझ में आया है। इस टाइप का यदि कोई भी क्वेश्चन हो तो इस तरह सोल्यूशन करेंगे। चलिए।